स्टूडेंट, चलिए आपको ले चलता हूँ मैं आप नेक्स्ट लेक्चर में प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी tool engineering में। ठीक है, तो आप लोगों को tool engineering पे क्लिक करना है, चलना है चैप्टर नंबर 2 में। चैप्टर नंबर 2 के टेस्ट को हम लोग अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, चूँकि जो चैप्टर नंबर 2 है वो बहुत ही बड़ा चैप्टर है, तो मेरे हिसाब से इसमें 22 क्वेश्चंस हैं। ठीक, तो मैं इसको समझाने में थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा सा टाइम तो लगेगा ही लगेगा। चलिए शुरू करते हैं स्टार्ट क्विज पे। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, कॉर्नर राउंडिंग मिलिंग कटर का व्यास होता है 56 से 110, 10 से 200, 80 से 20, 30 से 300। तो मेरे हिसाब से जो होता है वो 56 से 1110। चलिए ये आप लोगों को याद करना है। ठीक है, इसमें आप लोगों को बिल्कुल भी ये जो व्यास वगैरह जितने भी होंगे tool engineering के सेकंड चैप्टर में ये याद कर लेना है। ठीक, और अगर मेरा ये जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये सब अगर रट लोगे तो इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस आपको हेल्प हो जाएगी। औद्योगिक हीरा कितने दांत पर, कितने दांत लिखा है, ये दाब होना चाहिए, कितने दाब तथा ताप पर बनाया जाता है, क्योंकि जो जीपीए में जोड़ा जाता है ना वो दाब और ताप होता है। तो ये 90 जीपीए से 1640। तो मैं इसको अभी ठीक कर देता हूँ। ठीक है, मैंने इसको अपडेट कर दिया है, जब आप लोग अटेम्प्ट करेंगे तो यहाँ पर होगा कितने दाब तथा ताप पर बनाया जाता है। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कटाई उपकरणों का चयन किन तथ्यों पर निर्भर करता है? कार्यखंड की पदार्थ, मतलब जो वर्क पीस है उसका मटेरियल क्या है, कार्यखंड पर की जाने वाली प्रक्रिया, जो वर्क पीस है उस पर क्या प्रक्रिया की जा रही है। ठीक है, तो मेरे हिसाब से दोनों होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। टंगस्टन कार्बाइड की कठोरता है RC 92, RC 80, 91, 90। मेरे हिसाब से 92 है, याद कर लेना इसको। ठीक है, एक टंगस्टन कार्बाइड की कठोरता है, इसमें दो ही है, दो ही टाइप का क्वेश्चन है और ये पूछा जरूर जाएगा। स्टेलाइट मिश्र धातु किसका समूह है? कोबाल्ट, क्रोमियम, कोई नहीं, दोनों का। Feed rate is equal to F dot N mm प्रति मिनट, F minus N mm प्रति मिनट, F plus N, तो ये होगा हमारा F dot N mm प्रति मिनट। साइड मिलिंग कटर का व्यास होता है 50 से 200 mm, 100 से 200 mm, 80 से 200 mm और 50 से 300 mm। तो ये होता है 50 से 200 mm। Multi point cutting tool का उदाहरण है। मल्टी पॉइंट मतलब सिंगल पॉइंट नहीं, multi point, drilling tool, milling tool या ब्राउचिंग टूल। ठीक, तो मल्टी पॉइंट में ये आल आएंगे कि नहीं आएंगे, चलिए मैं एक रॉन्ग टिक मार के देखता हूँ, आ जाएंगे। ठीक है, यानी कि ये सभी मल्टी पॉइंट कटिंग टूल के ही उदाहरण हैं।
एल्युमिनियम एंड अलॉय का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, तो जो हमारा एल्युमिनियम अलॉय है उसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कितना होता है? 69,000 या 169,000, ठीक है, कितना होता है? तो मेरे हिसाब से होता है 169,000, ठीक है। इसी तरीके के क्वेश्चंस आते हैं, थोड़ा सा एक लाइन ही तुम लोगों को लगेगा कि ये सही है, ये सही है, है ना, आप लोगों का इसी में क्वेश्चन गलत हो जाएगा। तो ये आप लोगों को याद कर लेना, ये होता है 69,000 मेगापास्कल, ठीक है। कार्बाइड टूल पर कोटिंग क्यों किया जाता है? टूल की लाइफ बढ़ाने के लिए, धार देने के लिए, दोनों इनमें से कोई नहीं, तो टूल की लाइफ बढ़ाने के लिए, ठीक है। उसके बाद आयरन तथा स्टील का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है, तो आयरन तथा स्टील का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी होगा शायद 109, नहीं 209 है, 209,000 मेगापास्कल, ठीक है। उसके बाद टूल लाइफ कम होने के कारण है फ्रैक्चर, तापमान में गिरावट, धीरे धीरे घिसाव या आल। तो मेरे हिसाब से फ्रैक्चर, तापमान के धीरे धीरे सभी हैं, ठीक है। सबसे ज़्यादा उपयोग किए जाने वाला ड्रिल पॉइंट है 115, 118, 130, 120, तो ये 118 है। उसके बाद कट, डेप्थ ऑफ कट की गहराई कैलकुलेट करते हैं टी बराबर D/2, है ना, यही है। लैपिंग के लिए अलाउंस रखा जाता है 0.01 mm या 0.04 mm, ठीक है। इनमें से देखते हैं कौन सा है, 0.01 mm है। डबल पॉइंट कटिंग टूल का उदाहरण है मिलिंग टूल, मरोड़ी टूल या ड्रिल टूल या टर्निंग टूल, तो मरोड़ी टूल। डबल पॉइंट कटिंग, हाँ मरोड़ी टूल। साइड मिलिंग कटर की चौड़ाई होती है 5 से 82, 15 से 32, 5 से 32 या 10 से 32, तो मुझे लग रहा है इसकी 5 से 32 mm है। सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का उदाहरण है turning tool, drilling tool, milling tool या सभी। तो मुझे तो लग रहा है इसमें टर्निंग भी सिंगल पॉइंट होता है और ड्रिलिंग भी और मिलिंग सभी नहीं, turning tool only. High speed steel tool का उपयोग किया जाता है मिलिंग कटर, आरी, ड्रिल, रीमर सभी में। स्टेलाइट मिश्र धातु की अनुप्रयोग हैं machine gun, M2H gun barrel, poppet valve seat, तीनों सभी हैं, ठीक है। कार्बाइड टूल पर कौन सी कोटिंग की जाती है? TIN, TIC या TIAIN, सभी।
हाई स्पीड स्टील टूल की कठोरता है RC 50, RC 68 या RC 67, RC 70। तो इसका जो आंसर है मेरे हिसाब से होगा RC 67। तो देखिए मैंने 5 गलत आंसर जवाब दिए हैं, ठीक है, 22 में से, तो मेरा स्कोर 77% है। चलिए इसको एक बार फिर से मैं अटेम्प्ट करता हूँ रिफ्रेश करके, जो क्वेश्चन गलत था वो भी सही हो जाएगा। शुरू करता हूँ और बहुत स्पीड के साथ इसको मैं करूँगा। मल्टी पॉइंट कटिंग टूल का उदाहरण है मल्टी पॉइंट सभी। लैपिंग के लिए अलाउंस रखा जाता है 0.01। डेप्थ ऑफ कट T बराबर D/2। Carbide tool पर कौन सी कोटिंग की जाती है? सभी, टिन, टिक, टैन। आयरन तथा स्टील का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी होता है 10209। हाई स्पीड स्टील टूल का प्रयोग किया जाता है सभी में। डबल पॉइंट कटिंग टूल का उदाहरण है मरोड़ी टूल। साइड मिलिंग कटर का व्यास होता है, ये तो मैं भूल गया हूँ, 50 से 200 mm। स्टेलाइट मिश्र धातु किसका समूह है? कोबाल्ट क्रोमियम दोनों का। कार्बाइड टूल पर कोटिंग क्यों किया जाता है? टूल की लाइफ बढ़ाने के लिए। टूल लाइफ कम होने के कारण है सभी। टंगस्टन कार्बाइड की कठोरता है RC 92। औद्योगिक हीरा कितने दाब तथा ताप पर बनाया जाता है? ये देखो हो गया ना सही, 90 GPa 1600 से 1400। सबसे ज़्यादा उपयोग किए जाने वाला ड्रिल पॉइंट है 118। एल्युमिनियम एंड अलॉय का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी है 69,000 मेगापास्कल। कटाई उपकरणों का चयन के तथ्यों पर निर्भर करता है दोनों। Feed rate is equal to F.N mm प्रति मिनट। स्टेलाइट मिश्र धातु के अनुप्रयोग हैं सभी। हाई स्पीड स्टील टूल की कठोरता है RC 67। Side milling cutter की चौड़ाई होती है 5 to 32 mm। Corner round milling cutter का व्यास है, बताइए, इसमें आकर के मैं अटक गया हूँ, 56 से 110। सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का उदाहरण है टर्निंग टूल। तो फिलहाल मैंने सभी क्वेश्चन सही अटेम्प्ट कर दिए हैं। इसी तरीके से आप लोग भी अगर इसको 4-5 बार अगर अभ्यास करते हैं तो इतने बड़े चैप्टर को मैंने बहुत ही कम क्वेश्चंस में दर्शा दिया है। आप लोग बड़े आसानी से इस टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझसे मिलें और मेरे वीडियो को ज़रूर देखें और मेरी वेबसाइट पर जा कर के इसको अटेम्प्ट करें। Thank you.